nehasinghrathore नाम की जो है यूट्यूबर हैं।
किसी को गाली देकर समझाना कोई ज़रूरी नहीं है कि आप किसी को जूता मार के समझाइए।
बिल्कुल।
हम भी चाहते हैं कि भाई खेसारी लाल भी सांसद में खड़े, मतलब सांसद बने, चुनाव लड़े, क्योंकि जो इंसान कलाकार इतना अच्छा होता है, ठीक है, कलाकार इतना अच्छा है, और इनके में मैंने मतलब कुछ लोग होते हैं ना जो बनते कुछ नहीं है लेकिन दिखाते बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो खेसारी जी में ऐसा कुछ है नहीं, सबको पता है, क्योंकि उनको देखा जाए तो छोटे इंसान कलाकार हो उसका मदद करना, गरीबों का मदद करना, कोई अपाहिज इंसान हो उसका मदद करना, तो ये सब चीज़ बहुत अच्छा लगता है। और ये सब चीज़ किसके में होना चाहिए, जो आज ऐसा ना हमारे जो राजनीति लाइन में जितने लोग हैं उन लोगों का दिल भी ऐसा होना चाहिए कि भाई जैसे खेसारी जी के नज़र में अगर देखा जाए, जैसे हम लोग देखते हैं उनको तो समझ में आता है, उनके नज़र में गरीब इंसान हो या छोटा इंसान हो जिसके पास कुछ नहीं है, ठीक है, वो भी उनका अपना है। कोई अमीर इंसान हो, लेवल का इंसान हो, वो भी इंसान अपना है उनका। दरिया दल दरिया दिल इंसान है खेसारी जी, ठीक है। तो हम क्या सब लोग चाहता है कि भाई खेसारी जी सान, मतलब सांसद लड़ें, सांसद में आए और मतलब हमारे राज्य को आगे बढ़ाए। और हम तो इतना कहेंगे कि अगर खेसारी जी चुनाव लड़ते हैं और अगर वो जीतते हैं, अगर की बात ही नहीं, वो डेफिनेटली जीतेंगे, ठीक है, उनको किसी पार्टी का ज़रूरत नहीं है। अगर पार्टी से टिकट मिले या ना मिले, आप ये सोचिए जो इंसान एक कलाकार होके, ठीक है, कलाकारी दुनिया में, नॉर्मल दुनिया की तो अलग बात है, कलाकारी दुनिया में नए नए आर्टिस्टों को मौका देना, नए नए सिंगरों को मौका देना, नए नए writer, cameraman, choreographer, music director, जो भी अदर, सबको वो मौका देते हैं, सभी को आगे बढ़ाने का सोचते हैं, ठीक है। और जो इंसान सांसद में ना होके हमारे बिहार के लोगों के लिए, अभी देखिएगा कुछ दिन पहले आपने देखा है कि अपने जन्मदिन के दिन, जन्मदिन जिस दिन था उस दिन उन्होंने पटना से लेके बनारस तक सभी लोगों को दान किए हैं, ठीक है, दिल्ली तक अपने मन से दान किए हैं।
दिल्ली तक,
तो दरिया दिल इंसान है। जाहिर सी बात है कि जब ये इंसान सांसद में खड़ा होगा तो जो इंसान आज यूपी बिहार के लिए इतना कर रहा है बिना सांसद में खड़े हुए, तो हमारे बिहार और यूपी का एक कहा जाए ना तो नसीब जाग जाएगा। ऐसा नहीं है कि लोग है ना, एक बात बताएंगे, बोलना नहीं चाहिए, आज के जो लोग होते हैं ना ये चुनाव इसके लिए लड़ते हैं, सांसद में इसके लिए खड़ा होना चाहते हैं क्योंकि इन लोग पैसा कमाना चाहते हैं। खेसारी लाल के पास पैसे की कमी नहीं है, ठीक है, चोर इंसान तो ये है नहीं, पैसा तो इनके पास ऑलरेडी बहुत सारा है, इन्होंने कलाकारी करके पैसा कमा लिया है। अगर ये इंसान हमारे सांसद में खड़ा होता है तो जाहिर सी बात है ये लोगों के लिए अच्छा ही करेंगे, इनको चोरी करने से मतलब नहीं, पैसा कमा के ऑलरेडी ये रख चुके हैं। आजकल के जो नेता विधायक लोग हैं इन लोग लोगों के लिए अच्छा नहीं कर रहे हैं।
हम्म हम्म
बिहार के लोगों को अच्छा कुछ नहीं मिला, या यूपी के लोगों को कुछ इतना मतलब एक कहा जाए कि हर एक लोगों को कुछ अच्छा नहीं मिला।
हम्म।
जो एक अच्छे पोस्ट पे, अच्छे लेवल पे है, उसी को जो मिला अपने नसीब से मिला, ठीक है।
हम्म।
लेकिन खेसारी जैसे इंसान अगर आ जाएंगे तो याद रखिएगा जितना भी वो जो कोई मट्टी उठाता है, लोहा ठोकता है, पत्थर ठोकता है, कोई भीख मांग के खाता है, याद रखिएगा सभी को रोजगार मिल जाएगा जब खेसारी जी सांसद में खड़े हो जाएंगे तो।
हम्म। हम्म।
तो यही चाहेंगे कि अच्छी बात है कि जो कलाकार होके इतना अच्छा काम कर रहा है तो सांसद में भी अगर खड़े हो जाएंगे तो हमारे बिहार का नसीब है ना, भाग जाग जाएगा।
हम्म। अच्छा, तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने तो खेसारी जी का काफ़ी प्रशंसा किया। उन्होंने मंच साझा के दौरान कुछ दिन पहले जन विश्वास रैली चला था, तो उन्होंने यही बोला कि खेसारी जी भी अब जन सेवा करेंगे, यानी कि इशारा उन्होंने किया है कि khesarilalyadav चुनाव अब लड़ेंगे और पटना साहिब क्षेत्र से चुनाव लड़ने की khesarilalyadav जी की बातें हो रही है।
हम्म। हम्म।
क्या पटना साहिब क्षेत्र से khesarilalyadav चुनाव जीत जाएंगे?
जाहिर सी बात है। देखिए, सबसे पहली बात कि खेसारी जी को सब लोग जानता है कि खेसारी जी कहाँ से उठे हैं, जमीनी स्तर से उठे हैं वो इंसान।
हम्म। हम्म।
आ, जो उन्होंने आ, स्टेज किया है या अदर जो भी किया है, लिट्टी चोखा बेचा है, जो भी किया है, एक गरीब बाप का बेटा आज इतने अच्छे लेवल पे गया है, अपने पूरे फैमिली को बनाया और सभी लोगों को मतलब एक अपनी अपने लाइफ में उन्होंने जो देखा है वो वो दूसरे कलाकारों को नहीं देखना चाहते हैं, सभी का इसी के लिए मदद करते रहते हैं।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
तो यहाँ यूपी बिहार में सभी को पता है कि खेसारी लाल क्या है, क्या थे, क्या बने हैं, तो सबको खेसारी जी से उम्मीद है।
सही। हम्म। हम्म।
इसी के लिए सब चाहता है कि भाई खेसारी जी खड़े हो। और हमको नहीं लगता कि भाई खेसारी जी अगर वोट लड़, मतलब चुनाव लड़ेंगे तो कोई भी एक ऐसा इंसान होगा, बे बेदिल ही इंसान होगा जो उनको वोट नहीं देगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी हमको लगता है कि अगर हंड्रेड परसेंट चुनाव होगा ना तो नाइन्टी नाइन परसेंट लोग खेसारी जी को वोट देंगे और उनको जिताएंगे।
हम्म।
अब एक परसेंट लोग कुत्ता बिलाई हो जाता है तो वही नहीं देगा।
<laughs> विरोधी।
अब ये रियलिटी फैक्ट है, एक परसेंट लोग विरोधी हो जाते हैं जो नहीं देते हैं, चाहते हैं कि भाई वो हार जाए हार जाए, उनके सोच में ही इंसान ऐसा होता है कि जीत के निकल जाता है।
सही बात।
तो खेसारी जी के लिए 99% तो लिख के रखा हुआ है।
अच्छा, khesarilalyadav जी बोलते हैं, अ, जब मैं इंटरव्यू कर रहे थे, कर रहा था तो उन्होंने यही बात को बोले कि, अ, मैं नेता विधायक मंत्री बनकर, संसद बनकर मैं गरीबों का मदद नहीं करना चाहता हूँ, वो मेरे सोच में है, मैं गरीबी को देखा हूँ, गरीबी को झेला हूँ। इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
सही बात है, सही बात है। उन्होंने देखिए, अगर उनकी बातों को अगर इंसान दिमाग वाला हो, दिमाग लगा के सोचे तो बहुत बड़ी बात खेसारी जी ने कह दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लोगों को दिमाग लगा के सोचना चाहिए।
सही।
आज के जो नेता विधायक हैं उन लोग खाली चुराने के लिए आया है, ठीक, सांसद लड़ रहा है पैसा कमाने के लिए, दुतल्ला पचतल्ला बंगला ठोकवाने के लिए, ठीक है, बेटे बेटे को विदेश में पढ़ाएगा अरबों खरबों कमाने के लिए, लेकिन <laughs> <laughs> वही जो भी हो, लेकिन खेसारी जी ने अपने बातों से आपको ये जताना चाहा, लोगों को ये दर्शाना चाहा कि हमको नेता नहीं बनना है, हम अभिनेता ठीक हैं, लेकिन हमको एक बेटा बन के सारे समाज के जितने लोग हैं सब हमारे माता पिता भाई बहन हैं, तो मैं एक बेटा बन के, एक भाई बन के मैं सभी का मदद करना चाहता हूँ, कोई नेता बन के नहीं, क्योंकि हमको यहाँ छापना नहीं है, छाप छोड़ना है, ये कहना चाहते हैं वो।
सही बात। हम्म। बेटे के विदेश में पढ़ाने के लिए है, पत्नी के बढ़िया बढ़िया गहना देगा। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। ऑलरेडी वो छाप चुके हैं। बिल्कुल, छाप छोड़ना है। देख सकते हैं कि भाई anuchoudhury बोल रही है कि भाई छाप छोड़ना है, छापना नहीं है। यानी कि khesarilalyadav यूट्यूब के दुनिया से, फिल्मी दुनिया से, अ, संगीत की दुनिया से, हर जगह से पैसे कमाए हैं, लेकिन अगर वो सांसद बनते हैं तो आज वो छात्रों को सांसद बनने के पहले लैपटॉप बांटते हैं, अ, स्कूलों में, अ, खाना बंटवाते हैं बच्चों को और विकलांग लोगों को साइकिल बांटते हैं। ये बड़ी सराहनीय बात है।
सही बात है, जो इंसान मतलब मतलब एक कहने की बात है, आज के ज़माने में कोई इतना दरिया दिल इंसान नहीं होता है, और एक कलाकार इतने अच्छे तरीके से काम कर रहा है संसद में खड़े होने के पहले, तो यही कहेंगे कि भाई ये इंसान को जीतना चाहिए, चुनाव लड़ना चाहिए, इनको टिकट मिलना चाहिए, अच्छे वोटों से इनको जिताना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे लोगों को हमारे राज्य, राज्य में ज़रूरत है कि ऐसे लोग हमारे राज्य में आए कि जो अपने आप को नेता ना समझे, अपने आप को एक बेटा समझे समाज का और समाज का सेवा करें।
हम्म। बिल्कुल।
यही एक धर्म होता है।
युवाओं के लिए काफ़ी खुशी की बात होगी।
जी हाँ, जाहिर सी बात है, युवाओं के लिए खुशी की बात होगी कि एक मतलब खेसारी जी बहुत अच्छे कलाकार हैं, जो उन्होंने अपने कलाकारी में जताया, दिखाया, वो अब उनको मौका मिलना चाहिए कि वो अब लोगों को डायरेक्टली फेस टू फेस अब अपने कार्यों में करके बताए, जो समाज को आज ज़रूरत है, जो आज लड़कियों को ज़रूरत है, लड़कों को ज़रूरत है, एक माँ और बाप को ज़रूरत है।
हम्म। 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 अच्छा अनु जी, अगर khesarilalyadav जी चुनाव लड़ते हैं आरजेडी के टिकट पर, क्या आप प्रचार करने जाएंगी?
हाँ, देखिए, सबसे पहली बात कि हम दो नीति वाला काम नहीं करेंगे। हमको जहाँ से मौका मिलेगा और जैसा मौका मिलेगा हम तो चल-, चलेंगे, क्योंकि हमारे लिए ना कोई छोटा है ना कोई बड़ा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम एक ही बात मानते हैं, हमारे यहाँ कोई भी सरकार आए, ठीक है, हमारे लिए सर्वोपरि है वो हमारा सरकार रहेगा, क्योंकि भाई हमको देश में ही रहना है, हमको कोई पाखंड नहीं बनना है या कोई और देश में जाके नहीं रहना है कि भाई आरजेडी जीते तो कोई और का गुण गाए या बीजेपी जीते तो कोई और का गुण गाए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
जहाँ पे हमको बुलाया जाएगा कि भाई आप आइए प्रचार कीजिए, तो हम जाएंगे, ज़रूर करेंगे।
अच्छा बताइए कि, अ, अभी जिस तरीके से उन्होंने बनारस में अनाथ आश्रम में जाकर और वृद्धाश्रम में कपड़े बांटे, गरीबों के साथ बैठकर खाना खाएं, एक स्टार का स्टारडम, अ, बहुत लोग तो सेल्फी खिंचवाने में भी लगते हैं नुकु नुकु करने, और khesarilalyadav बैठकर खाते हैं।
देखिए, मैं एक बात बताती हूँ, आप जो बोले कि कुछ लोग होते हैं कि दिखाते हैं, नुकू नुकू करते हैं, नखरा दिखाते हैं एक सेल्फी खींचने में, तो ये कौन लोग करते हैं?
हम्म। हम्म, हम्म।
ये उन्हीं लोग करता है जिसको अचानक से स्टारडम मिलती है। वही इंसान लोग इतना नकारत मतलब ऐसे मना करता है कि हम ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे, नहीं हम सेल्फी नहीं लेंगे।
हम्म।
आपको पूरे बिहार को या यूपी को, हमारे मतलब जो भी लोग आज खेसारी को जानते हैं, सभी को पता है कि खेसारी लाल कहाँ से उठ के आए हैं, कितने गरीब परिवार से थे, उन्होंने क्या क्या किया है, तब ये लेवल पे आए हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो जो इंसान खुद गरीबी झेला है तो दूसरों के लिए ज़ाहिर सी बात है कुछ अच्छा ही करेगा।
हम्म। अच्छा कुछ विरोधी लोग कहते हैं khesarilalyadav को चुनाव नहीं लड़ना चाहिए, क्या कहना चाहेंगे?
तो हम तो यही कहेंगे कि भाई देखिए, सबसे पहली बात सबको अच्छा नहीं कहना चाहिए, सब अच्छा ही कहेगा तो बुरा कहने वाला भी तो कोई होना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और एक बात जीवन में ये बात याद रखिएगा कि जब इंसान कुछ अच्छा करने जाता है या एक लेवल पे पहुंच जाता है तो पीछे पचहत्तर लोग रहता है, नीचे पचहत्तर लोग रहता है टांग खींचने वाला।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिस दिन जिंदगी में बेटा तुम्हारी बुराई चालू हो गई, लोग टांग खींचने वाले आ गए, तो समझ जाओ कि जिंदगी तुम्हारा अब मतलब कहा जाए कि तुम्हारा जीत अभी ज़्यादा दूर नहीं है, नज़दीक है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
वही हाल है अभी खेसारी जी का, ठीक है।
हम्म, हम्म।
लोग टांग खींच रहे हैं क्योंकि वो तो ऑलरेडी ऊपर आ चुके हैं, अब उनको किसी चीज़ का ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा अनु जी, अ, एक सवाल और है कि अ, उनका फिल्म अभी फिलहाल फिलहाल आ रहा है रंग दे बसंती।
बहुत अच्छी बात है कि उनका मूवी आ रहा है और उन्होंने जैसे अभी नए-नए तरीके के गाने लाए हैं जो सुपर हिट बजते जा रहे हैं।
हम्म। हाँ, ये ला कौन अ, रख ले बाड़ू पाव।
अ, अभी जो है हाँ, तो गाना देखिए, गाना अच्छा है, ठीक है।
<laughs> अच्छा क्या कहना चाहेंगे बताइए, कैसा लगा आपको?
अब इसमें भी बहुत कुत्ता होगा जो भौंका होगा, अब कुकुर बिलाई पैदा हो जाता है तो क्या करिएगा, उसमें भी कोई लोग डबल मीनिंग निकाला होगा, रखले बाड़ू पाव भर हिलौल हिलौले बाड़ू गांव भर।
हम्म, हम्म। <laughs> हम्म। गाँव हाँ।
तो उस गाने को अगर ध्यान से देखिएगा तो समझ में आ जाएगा क्या बात को लेके कह रहे हैं।
बिल्कुल।
फल सब्जी उन्होंने कम रखा है
अच्छा ये बताइए कि ये भी गाना सही में सुपर हिट हो गया, ऑटोमेटिक से ब्लास्ट हो गया।
जी।
अ, आपको ये गाना आप सुनिए, आपको अ, क्या लगा इस गाने को देखकर?
अच्छा लगा, हम यही चाहेंगे कि ठीक है, अच्छा है कि अब आप फिर से जो आप अपसेट होके काम करना बंद कर चुके थे, जैसे आप अब अपसेटिंग से निकल के लगातार नए-नए प्रोजेक्ट ला रहे हैं जो हिट पे हिट दे रहे हैं, वैसे ही आपने जो प्रोजेक्ट किया है, मूवी किया है, उसको भी सारे यूपी बिहार के लोग या हमारे जो भी हमारे जो इंडियन लोग हैं, सभी लोग जाए वो मूवी को देखें और बहुत सारा प्यार दें और खेसारी जी को और आगे बढ़ाएं।
हम्म। लगातार। हम्म। हम्म। हम्म।
और
ये कि रखले बड़ू पाव भर और हिलौले बड़ू गांव भर, ये गाने को लेकर एक चर्चा का विषय बन गया है। कुछ लोग बोलते हैं khesarilalyadav ये गाने अश्लील गाए हैं, आपका क्या राय इस पर है?
देखिए, मैं एक बात बताती हूँ कि अगर <clears throat> लड़कियों को उदाहरण लेते हैं, बिना दुपट्टे का अगर मार्केट में चलिएगा तो नज़र है ना, कोई अच्छा लोग होता है जो बोलेगा ठीक है जाओ, और कुछ लोग होता है कि उसके जो नहीं देखना चाहिए उस चीज़ पे नज़र रखते हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
तो माइंडसेट यहाँ क्या कहलाता है, दो, कि एक का साफ माइंड था, एक का गलत माइंड था।
हम्म। हाँ।
वही चीज़, वही थिंक सॉन्ग में भी आता है, रखले बाड़ू पाव भर, पाव भर हिलले बाड़ू गांव भर, जो सॉन्ग गाए हैं, इसका मतलब यही है कि वीडियो में दर्शा दिया गया है कि वो जो फीमेल आर्टिस्ट थी उन्होंने पाव किलो, हम्म, नीलम गिरी, उन्होंने पाव किलो पाव भर जो भी है फल सब्जी रखा हुआ था और सारे गांव में घूम घूम के बेच रही थी, वो वो कह रहे हैं क्योंकि सबको पता है कि अगर कोई फल फूल वाला या साग सब्जी बेच रहा है तो जाहिर सी बात है हल्ला करके बेचता है, अरे सब्जी ले ला हो, फल ले ला हो, ऐसे ही बेचता है ना।
हम्म। <laughs> नीलम गिरी, नीलम गिरी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म भोजपुरी तो अथी होता है। हम्म। सही बात सही बात।
तो वही खेसारी जी कह रहे हैं, रखले बाड़ू पाव भर, हिलैले बाड़ू गांव भर, क्योंकि वो गांव में चिल्ला चिल्ला के ही बेचता है इंसान।
हाँ। वाह क्या बात। हम्म हम्म हम्म।
तो गाने का थिंक ये है। अब सबका सबका अपना अपना माइंड है, जिसको जो सोचना है।
आपको कैसा लगा ये गाना?
हमको अच्छा लगा भाई, अच्छा है, गाने ऐसे ही लाइए जी, और ऐसे गाने आने चाहिए नए नए, ठीक है।
और ऐसे गाने आने चाहिए।
अब लोग उसमें नया नया कोई रूल निकाल दे, कोई खट निकाल दे कि ऐसा था वैसा था, तो अलग बात है। बहुत सारे लोग हैं कि गलत गलत गाना गाए हैं, उसको कोई नहीं कुछ बोलेगा।
वाह क्या बात। चलिए यानी कि खरबूजा का भी गर्मी उतरा नहीं था, नींबू खरबूजा का, तब तक आ गया khesarilalyadav जी का रख ले बाड़ू पाव <laughs> बड़ा एक अच्छा गजब सा ही लग रहा है गाना। फिलहाल इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, khesarilalyadav को चुनाव लड़ना चाहिए या न, न लड़ना चाहिए, और khesarilalyadav जी के रंग दे बसंती मूवी कौन कौन देखने वाले हैं, कमेंट सेक्शन में जवाब जरूर देंगे। anuchoudhury last में जाने जाती है क्या करना चाहेंगे?
यहाँ हम यही कहना चाहेंगे कि भाई हम लोगों के साथ बहुत गलत हुआ था पिछले टाइम, संघर्ष टू आया था जो हम सारे टीम वाले लोगों को टिकट नहीं मिला था क्योंकि हाउसफुल चल रहा था।
हाँ। हाँ। <laughs> टिकट नहीं मिला था। हाँ। हम्म।
लेकिन इस बार के मूवी में मिलना चाहिए, अगर नहीं मिलेगा तो इतना हंड्रेड परसेंट लिख के देते खेसारी जी आपके घर आके झगड़ा करेंगे।
हाँ। अरे वाह।
हम सब कलाकारों के लिए कम से कम एक थिएटर फिक्स रखवा दीजिए कि यहाँ कलाकारों को टिकट मिलना उपलब्ध है, ठीक है।
हाँ। बिल्कुल। लास्ट में जाते जाते दर्शक को क्या करना चाहेंगे?
यही कहेंगे कि रखले बाड़ू पाव भर और हिलैले बाड़ू गांव भर, और हिलाते रहिए।
और हिले ले रहिए। <laughs> चलिए फिलहाल इतना ही। आपका भाई छोटू तबाही।